जनपद उधम सिंह नगर में खटीमा तहसील क्षेत्र के अंतर्गत भारत नेपाल सीमा पर स्थित बनम होलिया गांव में गन्ना क्रय केंद्र का बृहस्पतिवार को विधिवत पूजा अर्चना तथा गांव की बुजुर्ग महिला पधारी देवी पूर्व जिला पंचायत सदस्य कन्हैयालाल तथा व्यापार मंडल अध्यक्ष अनमोल कुमार अग्रवाल द्वारा संयुक्त रूप से फीता काटकर किया गया शुभारंभ, जहां भारी संख्या में गणमान्य व्यक्ति और किसान रहे मौजूद। वहीं मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का किया आभार। आपको बता दें कि विगत दो सप्ताह से बनम होलिया क्रय केंद्र पर तौल शुरू कराने को लेकर किसान काफी परेशान थे। उच्चाधिकारियों के आदेश के बावजूद भी क्रय केंद्र पर अभी तक तौल शुरू नहीं की गई थी, जिसको लेकर किसान काफी आक्रोशित और चिंतित थे। साथ ही किसान क्रय केंद्र पर तौल शुरू कराने को लेकर विरोध प्रदर्शन भी कर रहे थे और शासन प्रशासन से तथा संबंधित अधिकारियों से गन्ना क्रय केंद्र पर तौल शुरू कराने की गुहार भी लगा रहे थे। गौरतलब है कि लगभग 20 दिनों से किसानों का छिला हुआ गन्ना खेत में तथा केंद्र पर ट्रॉली में खड़ा सूख रहा था, जिसको लेकर किसान काफी चिंतित थे। वहीं काफी जद्दोजहद और संघर्ष के बाद किसानों की मेहनत रंग लाई और केंद्र का शुभारंभ आज विधिवत पूजा अर्चना और फीता काटकर किया गया। वहीं क्रय केंद्र पर गन्ना तौल शुरू होने से किसानों ने मिठाई बांटकर खुशी का इजहार किया तथा संबंधित अधिकारियों और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का आभार व्यक्त किया। वहीं स्थानीय किसान रामानंद साहनी तथा दिनेश चंद्र जोशी ने गन्ना क्रय केंद्र का शुभारंभ होने पर खुशी का इजहार किया तथा उत्तराखंड मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी सहित संबंधित अधिकारियों का भी आभार और धन्यवाद व्यक्त किया। वहीं इस अवसर पर उपस्थित गन्ना निरीक्षक शिवम दीक्षित ने बताया कि बनम होलिया में गन्ना क्रय केंद्र का शुभारंभ आज विधिवत कर दिया गया है। अब गन्ना क्रय केंद्र पर सुचारू रूप से गन्ना तौल किया जाएगा, किसानों को कोई परेशानी नहीं होगी।
बहुत खुश हैं सारे ग्रामवासियों ने जो मेहनत करी, हमारे सीएम साहब का भी इसमें हमें बहुत योगदान मिला, हमारे लोकल लोगों का भी बहुत योगदान मिला और आज हमारे मीडिया बंधुओं का भी बहुत योगदान है। आज हमारी बरसों पुरानी मांग पूरी हुई, हमारे जितने भी गांव वाले हम बहुत खुश हैं और हम अपने सीएम साहब का धन्यवाद ज्ञापन करते हैं।
कोई वजह नहीं रही, थोड़ी कुछ परेशानियाँ परेशानियाँ थी जो आज किसानों के हित में मैंने हम लोगों ने इनकी मदद की है और ये गन्ना क्रय केंद्र चालू हो गया है। अब किसानों को कोई परेशानी नहीं होगी।
तो गन्ना सूख रहा है।
जी, उसके लिए जो है प्रधान प्रबंधक जी से बात मेरी हुई है और अब ये कांटा कभी बंद नहीं होगा, पर्यंत चालू रहेगा।
सर हम लोग तो पूरे गाँववासी समझिए अति खुश हैं समझिए इस मामले में कि हमारा आज दो महीने से लंबित काम पूरा हो गया और हम समझिए कि अति खुश हैं गाँववासियों की तरफ से और जो हमारे यहाँ सबके तरफ से समझिए कि इस शासनिक अधिकारी जो हमारे सर हुए उन्होंने उनका धन्यवाद है, उन्होंने हमारा काम कर दिया समझिए और हम बहुत खुश हैं समझिए इसमें कि हमारा मतलब का धन थी वो गन्ना क्रय केंद्र समझिए बनमौलिया में आ गया। हमको अति दूर जाना पड़ता था, तमाम बाधाएँ आती थी, आज हमारा दुर्ग हम लोग अति प्रसन्न है समझिए।